नमस्कार आप मुझी देख रहे हैं MNS News लाइट पर देखते हैं आज की बड़ी खबर बैंक से पैसे निकाल कर आये रिटायर्ट SI की बैंक से बाहर मारपिल्ट और हत्या बान्दा में पूलिस ओफिस के चंद कदम दूर बैंक से पैसे निकालने आएं एक रिटायर्ट दरोगा की बाइक सवान लुटेरो द्वारा हत्या कर दी गई है हत्यारे मृतक के गाउ के ही बताये जा रहे है बैंक से पैसे निकाल कर जाते समय घात लगाये बैठे लुटेरो ने मृतक के ऊपर बैंक के नस्दीक ही हमला बोल दिया और ताबड तो पैसे लुट कर भागने लगे तभी मृतक के लड़के ने एक लुटेरे को दबोच ल के लिए भेज कर मामले की जाज शुरू कर दी है पूरा मामला कचेहरी परिसल में बने स्टेट बैंक की मुख्य शाका के नस्दिक का है जहां पर जन्पत के निवाईज गाउ के रहने वाले रिटार दरोगा कलू प्रसाद अपने पतनी वबेटे के साथ बैंक से पैसे निका तो बैंक की नस्दिक ही चोटे लाल और राम सुधिर ने कलू प्रसाद व लाग घुसों से हमला बोल दिया और पैसे लेकर भागने लगे तबी मुरुतक के बेटे रज्जा ने चोटे लाल को दबोच लिया जबकि राम सुधिर पैसे लेकर वहां से फरार हो गया खास बात यह है कि घटना स्तल से महच चंद कदम की दूरी पर पुलिस अधिक्षा कारे लेव डियम ओफिस मोजुद है इसके बावजूद भी लुटेरे ने दुस्सा हिसिक घटना को अंजाम देने में बेलखोल भी कोई कसर नहीं छोड़ी है इस पूरे मामले में पुलिस का कहिना है कि मामले संग्यान में आने के बाद वृत्व के शव को पंचनामा करों से पोस्माटम के लिए भेज दिया गया है पूरे मामले की जाज शुरू कर दी है जाज के आधार पर दोशियों के विरुद कारे वाई की जाएंगी तो गाम काहियत गाम सुभीर नाम का बेक्ति और उसके साथ एक नंगूत मैंने दोनों को एक बार चेलिए वहां से गुजरा हुए देखा जब पापा के पाइसे निकाल ली गे तो वहाद लगाया वाटे थे पापा पचार ज़र पजब इसनी छीव देख जी और तो तीन मु को से निकाला कहां और राता है का अब ही एक का रहा है कि और प्रजनों का यारों कि यह बता रहें कि यह पैसा निकाल दे गए वहां से ले गए तो वहीं की मौद नोके पर हो गई है पाड़ी को पोस्मार्टर प्रावर के भी दिये गाए और पॉस्मार्टर पाद पता चले कि जो एक मौद कैसे गई है तो यहती खबर हमारे ब्यूरोचीफ शिवकुमार शिवहरे की गुंदेल खंट से आप हमारे चैनल को एप पर भी देख सकते हैं प्ले स्टोर में जाकर MNS हिंदी लिखे और एप डाउनलोड करें साथी साथ आप हमारे फेस्बुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उस पर भी खबरे देख सकते हैं लिंक हाइक ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी आप हमारी खबरे देख सकते हैं आप हमारे चैनल को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और इसे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना न भूलें फिल्हाल वक्त हो चला है एक ब्रेक का ब्रेक से लोटने के बाद देश और दुनिया की तमाम खबरे देखने के लिए बने रहें MNS News लाइट के साथ नमस्कार